Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे पंवार और गोरखा वंश के ऐसे प्रश्नों को जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे गए हैं और जो आने वाले एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये प्रश्न होने वाले हैं जो कि आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। इससे पहले की वीडियो में मैंने उत्तराखंड के प्राचीन इतिहास और उत्तराखंड में जो चंद वंश का शासन था उससे रिलेटेड जो भी प्रीवियस ईयर के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में बताया है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उत्तराखंड में जो पंवार वंश के संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न जो एग्जाम में पूछे गए थे उनको यहाँ पर जानेंगे। तो पहला प्रश्न इसमें है, वह एकजुट करने में सफल रहा, उनका राज्य गढ़वाल नाम से जाने जाने लगा। तो ये किस शासक के बारे में बात हो रही है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी अजयपाल। अजयपाल को गढ़वाल के नाम से भी जाना जाता था। इन्होंने ही गढ़वाल का एकीकरण किया था, यानी कि गढ़वाल को संपूर्ण जो गढ़वाल में बावन गढ़ थे उनको अजयपाल ने जीता था। तो स्टेनो ऑनलाइन पेपर में ये पूछा गया था 2021 के। अगला प्रश्न है, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तेईस जनवरी नाइनटीन थर्टी नाइन, उन्नीस सौ उनचालीस को टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई थी देहरादून में। तो प्रवक्ता 2021 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, किस गढ़वाल नरेश ने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था? तो गढ़वाल नरेश जिसने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था, राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी फतेहपति शाह। फतेहपति शाह ने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था। प्रवक्ता 2021 में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, टिहरी रियासत में किस शासक ने अपने नाम से शहर की स्थापना की परंपरा शुरू की थी? तो टिहरी रियासत में सर्वप्रथम किस शासक ने अपने नाम से शहर बनाया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रताप शाह। तो प्रताप शाह के नाम से सर्वप्रथम जो है नगर की स्थापना हुई थी, जिसको कि हम प्रताप नगर के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, गढ़वाल के किस शासक ने सर्वप्रथम अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण की थी? तो शाह की उपाधि धारण करने वाला सर्वप्रथम जो पंवार शासक था वो था ऑप्शन ए बलभद्र शाह। बलभद्र शाह ने सर्वप्रथम अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण करी थी। कनिष्ठ सहायक 2019 में पूछा गया प्रश्न है, तो आने वाले एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, किस पंवार शासक ने टिहरी राज्य में अंग्रेजी शिक्षा की नींव रखी थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रताप शाह। प्रताप शाह ने टिहरी राज्य में अंग्रेजी शिक्षा की नींव रखी थी। अगला प्रश्न है सातवां, जहांगीरनामा के अनुसार गढ़वाल के किस शासक को मुगल शासक जहांगीर ने हाथी घोड़े व उपहार स्वरूप दिए थे? तो जहांगीरनामा के अनुसार जो गढ़वाल के किस शासक ने, जो मुगल शासक जहांगीर था, उसको हाथी व घोड़े उपहार स्वरूप दिए थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्याम शाह। श्याम शाह ने जहांगीर को हाथी व घोड़े उपहार स्वरूप दिए थे। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो 2018 में पूछा गया है। अगला प्रश्न है आठवां, परमार वंश के शासकों का सही क्रम क्या है? इनमें पंवार वंश का जो सीक्वेंस है वो करेक्ट सीक्वेंस क्या है, तो उसके बारे में यहाँ पर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए। तो पहले पंवार शासक थे इनमें से महीपति शाह, उसके बाद आए पृथ्वीपति शाह, फिर आए फतेहपति शाह और अंतिम जो इसमें थे वो है ललित शाह। तो इसका जो सीक्वेंस हो जाएगा ऑप्शन ए वाला इस पर राइट आंसर हो जाएगा। कनिष्ठ सहायक 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अलग अलग वंशों के जो राजा थे उनका सीक्वेंस भी कभी कभी पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न है नौवां, निम्न में से कौन सा बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं था? तो इनमें से जो बावन गढ़ थे गढ़वाल के, उनमें से कौन सा ऐसा क्षेत्र था जो बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी धूनीगढ़। तो धूनीगढ़ जो था ये बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं था। ये भी दोस्तों वीडियो 2018 में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है दसवां, मुगल राजकुमार सुलेमान सिको ने किस परमार शासक के यहाँ शरण ली थी? यानी मुगल राजकुमार जो सुलेमान सिको था इसने किस पवार शासक के वहाँ शरण ली थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पृथ्वीपति शाह। तो पृथ्वीपति शाह ने सुलेमान सिको को शरण दी थी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो 2018 में पूछा गया है। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, श्रीनगर में स्थित अजयपाल का राजभवन किस वर्ष भूकंप से क्षतिग्रस्त हो गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए 1803। 1803 में जो भूकंप आया था उसमें जो अजयपाल का राजभवन था वो क्षतिग्रस्त हो गया था। अगला प्रश्न है बारहवां, चैतू व माणुक चित्रकार किस शासक के दरबार में आश्रित थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सुदर्शन शाह। तो चैतू और माणुक सुदर्शन शाह के दरबार में रहते थे। अगला प्रश्न है, पवांटा के निकट भंगाड़ी नामक स्थान में फतेह शाह का युद्ध किसके साथ हुआ था? यानी जो पवांटा के निकट भंगाड़ी नामक स्थान है देहरादून में, यहाँ पर फतेह शाह का युद्ध किसके साथ हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गुरु गोविंद सिंह। तो भंगाड़ी का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था फतेह शाह और गुरु गोविंद सिंह के बीच में। कनिष्ठ सहायक 2018 में पूछा गया प्रश्न है और महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में भी आपसे पूछा जाए। अगला प्रश्न है चौदहवां, परमार वंश के पचपनवें राजा कौन थे? तो पचपनवें राजा परमार वंश के थे ऑप्शन बी सुदर्शन शाह। तो सुदर्शन शाह पवार वंश के पचपनवें राजा थे। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। टिहरी रियासत के भी ये पहले राजा थे, तो सुदर्शन शाह पचपनवें राजा थे पवार वंश के। समाज कल्याण अधिकारी 2018 में पूछा गया प्रश्न है और काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं, इसमें अगला प्रश्न है, प्रदीप शाह किस वर्ष गद्दी पर बैठे थे? तो इसका जो टाइम पीरियड है प्रदीप शाह का वो पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1717 में। तो प्रदीप शाह 1717 में गद्दी पर बैठे थे। अगला प्रश्न है सोलहवां, टिहरी रियासत में पौड़ी टूटी क्या था? तो टिहरी रियासत में पौण टूटी या पौड़ी टूटी क्या था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आयात निर्यात कर। तो पौण टूटी या पौड़ी टूटी एक प्रकार का आयात निर्यात कर था। समाज कल्याण अधिकारी 2018 में पूछा गया प्रश्न है, तो ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है सत्रहवां प्रश्न, उत्तराखंड के इतिहास में नागकटी रानी के नाम से किसे जाना जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी महारानी कर्णावती। तो महारानी कर्णावती को नागकटी रानी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है अठारहवां, गढ़वाल में किस वंश का शासन सबसे अधिक रहा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पवार वंश। गढ़वाल में पवार वंश का शासक सर्वाधिक रहा है। तो वीडियो 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, अंग्रेजों ने कैंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि किसे दी थी? तो अंग्रेजों ने कैंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि दी थी। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी कीर्ति शाह। कीर्ति शाह को अंग्रेजों ने कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि दी थी। वीडियो 2021 में पूछा गया प्रश्न है और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है बीसवां, गुलदस्त त्वारिक ई कोह टिहरी गढ़वाल नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो त्वारिक ई कोह टिहरी गढ़वाल नामक पुस्तक के जो लेखक थे, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी मियां प्रेम सिंह। अगला प्रश्न है 1923 में टिहरी रियासत में राज्य प्रतिनिधि सभा की स्थापना किसने की थी? तो इनमें से टिहरी रियासत में राज्य प्रतिनिधि सभा की स्थापना किसने करी थी? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी नरेंद्र शाह। नरेंद्र शाह ने टिहरी रियासत में राज्य प्रतिनिधि सभा की स्थापना करी थी। वीडियो 2021 किसका पूछा गया प्रश्न है, आने वाले एग्जाम में भी ये पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न, गुरु राम राय को किस राजा ने अपने राज्य में आश्रय दिया था? तो गुरु राम राय को अपने राज्य में आश्रय दिया था ऑप्शन ए फतेहपति शाह ने। अगला है इसमें तेईसवां, अजयपाल के बाद तिब्बत पर आक्रमण करने वाला शासक कौन था? तो अजयपाल के बाद तिब्बत पर जिसने आक्रमण किया तो वो था ऑप्शन ए मान शाह। तो वीडियो 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला इसमें है देहरादून का कर्णपुर मोहल्ला बसाया था। तो देहरादून का जो कर्णपुर मोहल्ला था ये किसने बसाया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी कर्णावती। कर्णावती ने कर्णपुर मोहल्ला बसाया था देहरादून में। वीडियो 2021 में ये पूछा गया है। अगला प्रश्न है गढ़वाल का जॉन ऑफ आर्क किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीलू रौतेली। तीलू रौतेली को गढ़वाल का जॉन ऑफ आर्क कहा जाता है। तो वीडियो 2021 में ये भी प्रश्न पूछा गया है। इसके बाद है अगला, सुदर्शन शाह ने अपने राज्य की राजधानी टिहरी नगर की स्थापना कब करी थी? तो सुदर्शन शाह ने टिहरी की स्थापना कब करी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 28 दिसंबर 1815 में टिहरी रियासत की स्थापना करी गई थी सुदर्शन शाह द्वारा। अगला इसमें है टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलीनीकरण किस वर्ष हुआ था? तो टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलीनीकरण किस वर्ष हुआ था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा 1949, ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। लोअर पीसीएस 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टिहरी रियासत भारत में उन्नीस सौ उनपचास में शामिल हो गया था। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां, नागेंद्र सकलानी किस तिथि को शहीद हुए थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी 11 जनवरी 1948 को नागेंद्र सकलानी शहीद हो गए थे। तो ये थे पंवार वंश से पूछे गए प्रीवियस ईयर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आने वाले एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। उसके बाद हम देख लेते हैं गोरखा शासन से भी पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। तो पहला प्रश्न इसमें है, गोरखाओं ने गढ़वाल पर सर्वप्रथम आक्रमण कब किया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी 1791 में। 1791 में गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था। और कुमाऊं पर अगर बात करें तो कुमाऊं पर 1790 में गोरखाओं ने आक्रमण कर लिया था। और ये प्रश्न दोस्तों आबकारी 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है खसकुरा भाषा का संबंध किससे है? तो खसकुरा भाषा का संबंध जो है ये गोरखाओं से है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी गोरखा। तो खसकुरा भाषा गोरखाओं द्वारा बोली जाती थी। कनिष्ठ सहायक 2018 में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है गोरखा शासन में शुभ अवसरों एवं शादी के समय लिया जाने वाला कर क्या था? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टीका भेंट। तो टीका भेंट दोस्तों गोरखाओं द्वारा शादी के शुभ अवसरों पर लिया जाने वाला कर था। समाज कल्याण अधिकारी 2021 में ये प्रश्न पूछा गया है। उसके बाद है अगला प्रश्न, कुमाऊं पर गोरखा आक्रमण के समय नेपाल का नरेश कौन था? तो जब कुमाऊं पर गोरखाओं ने आक्रमण किया था सर्वप्रथम, उस समय गोरखा का जो नेपाल का जो नरेश था वो कौन था? तो वो था ऑप्शन बी रण बहादुर शाह। तो रण बहादुर शाह उस समय नेपाल का नरेश था। अगला प्रश्न है पांचवा, 1815 ईस्वी में आंग्ल नेपाल के बीच संगौली की संधि हुई थी, तो वर्तमान में संगौली नामक स्थान स्थित है। तो जो 1815 में अंग्रेजों और नेपाल के बीच जो संगौली की संधि हुई थी ये वर्तमान में स्थित है बिहार के चंपारण में। तो बिहार में पर्टिकुलरली ये स्थित है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा जाता है एग्जाम में। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में औपनिवेशिक संघर्ष किसके समय में प्रारंभ हुआ था? यानी उत्तराखंड में जो विदेशी आक्रमण कह सकते हैं हम, तो वो किसके समय में हुआ था? तो सर्वप्रथम इसमें गोरखों ने अपना आक्रमण किया था। तो विदेशी जो आक्रमण हुआ था इसमें सर्वप्रथम गोरखों का हुआ था, जो कि नेपाल से आए थे। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी भंडारपाल 2018 का पूछा गया प्रश्न है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला प्रश्न है, कुमाऊं में प्रथम गोरखा शासक नियुक्त हुए थे। तो कुमाऊं के प्रथम गोरखा शासक इनमें से कौन थे? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, जोगामल शाह। जोगामल शाह जो थे कुमाऊं में प्रथम गोरखा शासक नियुक्त हुए थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में गोलाद्वीप, कड़ाई द्वीप और तराजू द्वीप का संबंध है। तो गोलाद्वीप, कड़ाई द्वीप और तराजू द्वीप ये एक प्रकार की न्याय व्यवस्था गोरखाओं द्वारा चलाई गई थी। तो गोलाद्वीप, कड़ाई द्वीप और तराजू द्वीप जो थी एक प्रकार की न्याय व्यवस्था थी जो कि गोरखाओं द्वारा चलाई गई थी। तो वीडियो 2021 में पूछा गया प्रश्न है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये थे दोस्तों गोरखा शासन से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे। तो वीडियो से रिलेटेड आपके कोई डाउट हो या क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। और वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.